हाय फ्रेंड्स, स्वागत है आपको हमारे चैनल में। आज हम बनाएंगे कच्चे आलू से नाश्ता। तो ये नाश्ता बहुत ही टेस्टी लगती है खाने में, बच्चे को तो बहुत ही ज़्यादा पसंद होती है। जब कुछ हल्का फुल्का खाने का मन करे तो ये नाश्ता आप झटपट से बना के तैयार कर सकते हैं। तो चलिए बनाते हैं। ये नाश्ता बनाने के लिए हम चार छोटे आलू के मीडियम साइज़ के आलू को छील करके ले लिए हैं। अब आलू को हम कद्दूकस कर लेते हैं। तो देखिए, हम मोटे वाला होल से हम आलू को कद्दूकस करेंगे, मीडियम होल से हम नहीं करेंगे। थोड़े से ज़्यादा हम मोटे ही रखेंगे। तो इसको हम कद्दूकस सभी आलू को हम कर लेंगे। देखिए, सभी आलू को हम कद्दूकस कर लिए हैं। अब आलू को हम एक बॉल में निकाल लेते हैं। तो बॉल में हम ले लिए हैं पानी। बिना पानी के आलू हम नहीं रखेंगे, नहीं तो काला पड़ जाएगा, इसलिए पानी में हम आलू को डुबो के रखेंगे। तो देखिए, हम आलू को पानी में डुबो के रख दिए हैं। अब हम ले लिए हैं एक पैन। पैन को हम गरम कर लेते हैं। तो देखिए, पैन गरम हो गई है। इसमें डाल दिए हैं एक बड़े चम्मच तेल। तेल को हम गरम होने देते हैं। तो देखिए, तेल गरम हो गई है। अब इसमें हम डाल देंगे एक छोटी चम्मच जीरा। तो जीरा का हल्का सा हम भून लेंगे, हल्का सा ब्राउन होने तक। उसमें हम डाल दिए हैं दो छोटी हरी मिर्च काट करके हम डाले हैं। इसको हल्का सा हम भून लेते हैं। तो देखिए, जीरा और हरी मिर्च हल्का सा भुन गया है। इसको मिलाते हुए हम भून लिए हैं। अब इसमें हम डाल देंगे पानी। तो देखिए, इसमें हम पानी डाल दिए हैं। इसमें हम डालेंगे दो गिलास पानी। दो गिलास हम पानी डाल दिए हैं। अब पानी, अब इसमें हम डाल देंगे आधी चम्मच red chilli flakes. Red chilli flakes डाल के पहले पानी को हम गर्म कर लेंगे। पानी में एक उबाल आ जाएगी तब इसमें हम डालेंगे आलू। तो देखिए, इसमें पानी में उबाल आ गई है। अब इसमें हम आलू डाल देते हैं। आलू को हम पानी में से निकाल लिए हैं, तब आलू इसमें हम डाले हैं। तो आलू को हम अब एक मिनट के लिए पकने देते हैं। जब आलू में हल्की सी उबाल आ जाएगी तब इसमें हम डाल देंगे नमक। देखिए, आलू में उबाल आ गई है। अब इसमें हम डाल देंगे नमक। आधी छोटी चम्मच हम नमक लिए हैं, या स्वाद अनुसार नमक डालें। नमक डाल के अच्छे से हम मिला लेंगे। अब इसको हम दो मिनट के लिए पकाएंगे। तब इसमें हम डालेंगे सूजी। तो देखिए, दो मिनट हो गई है। अब इसमें हम डाल देते हैं सूजी। यहाँ पर हम एक कप सूजी लिए हैं। सूजी डाल के इसको अच्छे से हम मिला लेंगे। अब फ्लेम के कर लेंगे हम लो। लो फ्लेम पे हम पहले सूजी को अच्छे से हम मिला लेंगे ताकि सूजी में कोई गुठली नहीं बने, इसलिए हम लो फ्लेम पे पहले सूजी को मिलाएंगे अच्छे से।
देखिए हल्की हल्की गुठली बन रही है, इसलिए हम फ्लेम लो कर दिए हैं। अगर मीडियम फ्लेम पे इसको मिलाएँगे तो पूरे गुठली बन जाएगी, अच्छे से सूजी मिलेगी नहीं। तो देखिए हम सूजी को मिला के कर लिए हैं तैयार। अब इसको दो मिनट तक हम पकाएँगे। जब तक सूजी पैन नहीं छोड़ दे, अपने सिमट के जैसे आटा हम गूँथते हैं वैसे डो के फॉर्म में आ जाएगा। तब हम इसको बंद कर देंगे। इसको इसी तरीके से मिलाते हुए हम पकाएँगे। तो देखिए अब सूजी सिमटने लगी है, बिल्कुल डो फॉर्म में आ गई है। सूजी को हम मीडियम फ्लेम पे दो मिनट के लिए पकाए, तभी ये इस आटे के डो में आ गया है। देखिए पैन भी छोड़ रही है। अब इससे ज़्यादा हम नहीं पकाएँगे। अब सूजी को हम ठंडा कर लेते हैं। तो देखिए ठंडा हो गई है। अब इसका हम थोड़े से हाथ में हम तेल लगा लेंगे। तेल लगा के इसको हम पेड़ा शेप में इस तरीके से मसल मसल के जैसे हम पेड़ा बनाते हैं उस तरीके से पेड़ा बना के देखिए बीच में होल कर देंगे। रिंग के शेप में हम बना लेंगे। देखिए इस तरीके से, इस तरीके से छोटे छोटे हम बॉल लेके तब बनाएँगे। हल्का सा बॉल बना के चपटा करके तब इसको बीच में हम होल कर देंगे। देखिए इसी तरीके से हम सभी बना के कर लेंगे तैयार। इधर हम दे देते हैं रिफाइन गरम होने के लिए। जब तक इधर रिफाइन तेल गरम होगी तब तक इधर हम बना के कर लिए हैं तैयार। तो अब चेक कर लेते हैं तेल गरम हुई है या नहीं। तो देखिए तेल हल्की सी गरम हो गई है। ये फ्राई करने के लिए तेल थोड़ी सी ज़्यादा ही गर्म चाहिए। तो देखिए तेल में उबाल आ रही थी तब इसमें हम रिंग डाले हैं। तो हाई फ्लेम पे हम इसको फ्राई कर लेंगे। मीडियम फ्लेम पे फ्राई नहीं करेंगे, ये पहले से ही पका है सब कुछ, बस इसको थोड़ी सी क्रिस्पी बनाना है, इसलिए हम हाई फ्लेम पे जल्दी जल्दी में फ्राई कर लेंगे। जब ये नीचे से हल्का सा सिक जाएगा तब इसको हम पलटेंगे। तो देखिए नीचे से कलर चेंज हो गया है, अब इसको हम पलट देते हैं। अब इसी तरीके से उलटते पलटते हुए गोल्डन ब्राउन होने तक हम फ्राई कर लेंगे। हाई फ्लेम पे ही हम फ्राई करेंगे, बीच बीच में हम पलटते रहेंगे। देखिए गोल्डन ब्राउन हो गई है, अब इसे ज़्यादा हम फ्राई नहीं करेंगे। अब इसको हम निकाल लेते हैं। देखिए तो कितनी अच्छी लग रही है देखने में, एकदम क्रिस्पी बन के तैयार हुई है। सूजी डालने से ये क्रिस्प बनी है। तो अब जो बची हुई है उसको भी इसी तरीके से डाल के हम फ्राई करेंगे। एक एक करके सभी नाश्ता को हम डाल देंगे। जब ये नीचे से सिक जाएगा तब इसको हम पलट देंगे। देखिए नीचे से सिक गया, अब इसको हम पलट देते हैं और इसी तरीके से उलटते पलटते हुए गोल्डन ब्राउन होने तक फ्राई कर लेंगे। देखिए ये भी गोल्डन ब्राउन हो गई है, अब इसे ज़्यादा फ्राई नहीं करेंगे, इसको भी हम निकाल लेते हैं। तो देखिए kache aalu aur suji के नाश्ता बना के हम कर लिए हैं तैयार। आप भी इसी तरीके से बनाइए aalu aur suji ka nasta.
इस नाश्ते को हम सर्व करेंगे टोमेटो केचप के साथ। अगर हमारी रेसिपी पसंद आए हैं तो हमारे वीडियो को लाइक, शेयर और हमारे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें। Thank you.